सो है दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से हमारे न्यू videos में। तो दोस्तों आज की वीडियो में मैं बताने वाला हूं आपको Salary Slip में जो आपका PF Account होता है, जैसे Salary Slip आपकी ऐसे बनती है, जो भी ऐसा मतलब बना जा बनाया जाता है, और उसमें Salary Slip में जो आपका PF account, PF account का मतलब ये होता है दोस्तों कि जैसे आपका uan number होता है, uan number जो भी होता है आपका 10 अंक का या फिर 12 अंक का जो भी होता है, तो उस uan number को आपको कैसे पाना है, आपको कैसे मिलेगा, तो आज की इस वीडियो में मैं आपको पूरा डिटेल में बताया हूँ। तो दोस्तों चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को ऑन कर लीजिए लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेकिन दोस्तों मैं आपको उससे पहले एक चीज़ ये बताना चाहूँगा कि अगर आपने भी मतलब इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, आप अगर इस वीडियो पे पहली बार आए हैं तो इस वीडियो को पूरा वॉच कीजिएगा, शुरू से लेकर लास्ट तक वॉच कीजिएगा, तभी आपको अच्छे से समझ में आएगा। अदरवाइज़ आपको अच्छे से समझ में नहीं आएगा, तो आपका कुछ भी प्रॉब्लम्स होगा तो आपको डाउट क्लियर नहीं हो पाएगा, और इसके बाद में जो भी दिक्कतें आएंगी आपको फिर से बार-बार वही videos देखना पड़ेगा। तो इससे अच्छा है कि एक ही बार शुरू से लेकर लास्ट तक वीडियो को वॉच कीजिएगा। तो दोस्तों uan number जो होता है वो 10 अंक का होता है, और 10 अंक के होने के बाद में उसको कैसे आपको चेक करना है, मतलब कैसे आपको निकालना है अपने Salary Slip में, तो वो वो चीज़ें आपको आप पहले अपने Salary Slip को डाउनलोड करना होगा, या फिर आप ऑलरेडी उसे डाउनलोड किए होंगे पीडीएफ में, एमएस वर्ड में, जिसमें भी आपने डाउनलोड किया होगा उसको आपको सबसे पहले क्या करना है, उसको आपको निकालना है। तो निकालने के बाद में जब उसे आप ओपन करेंगे तो ओपन करने के बाद में तो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि आपका जो uan number होता है, मतलब PF account का जो uan number होता है वो कैसे आपको कहाँ मिलेगा। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो दोस्तों आपको सबसे पहले क्या करना है, आपने जो भी Salary Slip डाउनलोड किया है, मान लीजिए कि आपने अगर Salary Slip जो भी डाउनलोड किया है तो उस Salary Slip को आपको सबसे पहले ओपन करना है। तो चलिए हमने ऑलरेडी इसे डाउनलोड किया है अपने जो भी वेबसाइट से, हमने गूगल से या फिर कहीं से भी हमने इसे डाउनलोड किया है। अब इसे हम चलिए ओपन करके आपको दिखाते हैं। तो सबसे पहले मैं अब जाता हूँ अपने पीडीएफ में, पीडीएफ फाइल को मैं ओपन करता हूँ। पीडीएफ फाइल को ओपन करने के बाद में यहाँ पे सेट एज डिफ़ॉल्ट में मैं क्लिक कर देता हूँ। अब यहाँ पर देखेंगे हमारा जो पीडीएफ का जो ये मतलब सिस्टम है ये ओपन होके आ चुका है। अब यहाँ पर हम चेक करेंगे हमारी जो Salary Slip है वो कहाँ पर है, मतलब किस जगह पे हमने अपलोड किया है या नहीं किया है, यानी डाउनलोड किया है या नहीं किया। लेकिन मैं अगर वीडियो बना रहा हूँ, आपको दिखा रहा हूँ, तो जाहिर सी बात है कि मैं इसे डाउनलोड किया ही हूँ। तो चलिए सिंपल सा हम क्या करते हैं, यहाँ पर आते हैं और हम अपना जो Salary Slip का जो पीडीएफ है उसे हम कैसे डाउनलोड किए हैं, तो वो चीज़ यहाँ पे हम आपको दिखा रहे हैं। तो देखिए चलिए हमने यहाँ पे अपने Salary Slip का जो लेटर है वो ओपन करके आपको दिखा रहा हूँ। तो ये देखिए हमारी जो Salary Slip का ये तो लेटर है, लेकिन अब हम दिखाते हैं कि हमारा जो पे स्लिप है, सैलरी का जो पे स्लिप है वो कैसे आपको मिलेगा। तो दोस्तों यहाँ पर देखेंगे हमारी जो Salary Slip का जो कि एच डी बी एक बैंक होता है, देखिए मैं आपको जूम करके दिखा रहा हूँ। एच डी बी एक फाइनेंशियल बैंक होता है, फाइनेंशियल सर्विस, तो हाउसिंग डेवलपमेंट बोर्ड बैंक्स। अब दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर सिंपल सा जब मैंने आपको जूम किया है तो जूम करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर नाम लिखा है एम्प्लॉय कोड, उसके सामने एम्प्लॉय कोड है, यहाँ पे लिखा है एम्प्लॉय नेम, उसके सामने एम्प्लॉय नेम है, यहाँ पे लिखा है वर्टिकल मतलब आपका जो भी है कलेक्शन सर्विस है, और इसके बाद में उसी के नीचे जस्ट मैं आपको दिखा रहा हूँ uan number. अब उसके सामने अगर आप देखेंगे तो देखिए ये आपका uan number हो गया। तो uan number इस तरह से आपको मिल जाएगा और इसके बाद में उसके नीचे आपके कंपनी का PF account number मिल जाएगा, उसके नीचे आपको E S I C account number मिल जाएगा। मतलब सारे के सारे डिटेल्स आपको यहाँ पे मिल ही जाएंगे। तो इस प्रकार से आप अपना जो भी मतलब Salary Slip में अगर अपना PF account number या फिर uan number चेक करना चाहते हैं तो इस प्रकार से यहाँ पे जूम करके भी आप देख सकते हैं और बहुत ही सिंपल तरीक़ों से ये आपको समझ में आ जाएगा कि कैसे हमें चेक करना है अपने पीएफ Salary Slip में PF account number, क्योंकि बहुत लोगों को दोस्तों पता नहीं होता है कि कहाँ पे uan number होता है, तो वो चीज़ें यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगी। और बाकी यहाँ पे सारी की सारी डिटेल्स आपकी रहेंगी और बहुत सारी तमाम प्रकार की चीज़ें यहाँ पे रहेंगी। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया होगा तो चैनल पे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए थैंक यू सो मच।